हाई स्कूल प्रतिदर्श प्रश्न पत्र विषय हिंदी। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी और उम्मीद करता हूँ आप लोग ये Model paper अपने प्री बोर्ड या फिर बोर्ड की तैयारी के लिए ज़रूर अच्छे से समझोगे। तो समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का दिया जाता है, पूर्णांक सत्तर अंकों का है। नोट करके देख लेते हैं। प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किए गए हैं और प्रश्न संख्या एक का का जो कि ऑप्शनल है, उम्मीद है आप लोगों को एक उत्तर पता होगा। निम्नलिखित में से कोई एक कथन सही है, उसे पहचान कर आप लोगों को लिखना है। तो चलिए देखते हैं चारों में से कौन सा सही कथन दिया गया है। पहला है सरस्वती पत्रिका की संपादिका महादेवी वर्मा थी, तो बता देता हूँ बिल्कुल गलत है। सरस्वती पत्रिका का जो संपादन करता थे महावीर प्रसाद द्विवेदी जी थे। अगला है क्या भूलूं क्या याद करूं, हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है, तो इसको साइड कर लीजिए आप लोग, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन आप लोगों को उत्तर नंबर दिला सकते हैं। रामविलास शर्मा कवि के रूप में प्रसिद्ध है। मैला आंचल कहानी विधा की रचना है। मैला आंचल वैसे तो फणीश्वरनाथ रेणु की रचना है। तो उम्मीद है आप लोगों को उत्तर मिल गया होगा। कहने का तात्पर्य मेरा ये है कि आप लोगों को पहले प्रश्न में चार ऑल्टरनेटिव्स मिलते हैं, चार ऑप्शंस मिलते हैं, कोई एक ऑप्शन ही सत्य होगा। तो चार में से आप लोग समझ गए होंगे कौन सा ऑप्शन सही है। अगला है रश्मि मानसा किसकी आलोचना कृति है? पहला रामचंद्र शुक्ल की है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की है, रांगेय राघव की है या फिर केदारनाथ सिंह की है। तो चारों में से कोई एक ऑप्शन ही सही होगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किसी एक रचना की लेखक का नाम बताना है। किसी एक रचना के लेखक का नाम बताइएगा। पहला है अथाह सागर, दूसरा अर्धनारीश्वर, तीसरी मेरी असफलताएं और चौथा है लहरों के राजहंस। तो चारों में से कौन सा उत्तर आप लोगों को लेखक का नाम पता है वही लिखेगा। चारों मत लिख के आइएगा, किसी एक रचना के रचना रचनाकार का ही नाम बताना है आप लोगों को। अगला गेहूं और गुलाब किसकी रचना है? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। तो पहली है रामवृक्ष बेनीपुरी, दूसरी है महादेवी वर्मा और तीसरी रामविलास शर्मा है और चौथी है प्रेमचंद। तो चारों में से किसकी रचना है गेहूं और गुलाब? अगला है अंगा है त्यागपत्र किस विधा की रचना है? तो त्यागपत्र विधा की रचना बतानी है आप लोगों को। उपन्यास है, कहानी है, नाटक है या फिर एकांकी है। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों ने पहले के पांचों प्रश्न अच्छे से समझ लिए होंगे। इनके उत्तर किस प्रकार से देना यह भी आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। प्रश्न संख्या दो इसको भी देख लेते हैं। पहला प्रश्न दो का का देख लेते हैं। रीति मुक्त धारा के किन्हीं दो कवियों के नाम लिखना है। ध्यान रखिएगा इस तरह के क्वेश्चन कई बार पूछे गए। रीत मुक्त और रीतिबद्ध जो धाराएं हैं ये आप लोगों को याद करना है। दो कवियों के नाम अवश्य याद करें, उनकी रचनाएं भी जरूर याद कर लें। फिलहाल दो कवियों के नाम लिखने पे आप लोगों को दो अंक दिए जाएंगे। अगला है छायावाद की दो प्रमुख प्रवृत्तियों के नाम लिखिए, मतलब प्रवृत्तियां बताइए। दो अंक हैं, अगर आपको एक भी प्रवृत्ति आती है तो आप लोगों को एक अंक दे दिए जाएंगे। उसके बाद उत्तरायण कृति के रचनाकार कौन है, नाम बताने के लिए आप लोग को एक अंक निर्धारित है। अगला प्रश्न संख्या तीन देख लेते हैं। निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर आप लोगों को लिखने हैं। तो गद्यांश है, किन्हीं एक के ही आप लोग प्रश्न के उत्तर ही लिखेंगे। तो पहला जो गद्यांश है भिन्न भिन्न धर्मों के मानने वाले भी जो सारी दुनिया के सभी देशों में बसे हुए हैं, यहाँ भी थोड़े बहुत संख्या में पाए जाते हैं। और जिस तरह यहाँ की बोलियाँ गिनती समान आसा, आसान नहीं है, उसी तरह यहाँ भिन्न भिन्न धर्मों के संप्रदायों की भी गिनती आसान नहीं है। इन विभिन्नताओं को देखकर यदि अपरिचित आदमी घबरा कर कह उठे कि यह एक देश नहीं अनेक देशों का समूह है, यह एक जाति नहीं अनेक जातियों का समूह है, तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं। तो सबसे पहला जो प्रश्न यहाँ पर आप लोगों को पता होना चाहिए कि गद्यांश का जो संदर्भ है किस पाठ से लिया गया है, यह गद्यांश और इसके रचनाकार कौन है, ये आप लोगों को पता है तो जरूर लिखिए। रेखांकित अंशों की व्याख्या सिर्फ करनी है आप लोगों को, पूरे पूरे जो है गद्यांश की व्याख्या नहीं करनी है, सिर्फ जो आप लोगों के रेखांकित अंश दिए गए हैं इस पैराग्राफ में वही आप लोगों को व्याख्या करनी है। अगला तीसरा प्रश्न, उपयुक्त गद्यांश में भारत की बोलियों एवं संप्रदायों के संबंध में लेखक द्वारा क्या बताया गया है, तो प्रश्न का उत्तर आप लोगों को इसी में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ यह गद्यांश अगर आपको आता है तभी आप करें, अन्यथा एक ऑप्शनल में गद्यांश दिया गया है इसको आप लोग कर सकते हो। तो अथवा करके दिया है, फिर से देख लेते हैं कौन सा गद्यांश है ये। पहले पहाड़ काटकर उसे खोखला कर दिया गया, फिर उसमें सुंदर भवन बना लिए गए, जहां खंभों पर उभारी मूर्तें विहंस उठी, भीतर ही या भीतर की दीवारें और छतें रगड़कर चिकनी कर ली गईं और तब उसकी जमीन पर चित्रों की एक दुनिया ही बसा दी गई। पहले प्लस्तर लगाकर आचार्यों ने उन पर लहराती रेखाओं में चित्रों का चित्रों की काया सिरज दी, फिर उनके चेले कलावंतों ने उनमें रंग भरकर प्राण फूंक दिए, फिर तो दीवार उमग उठी, पहाड़ पुलकित हो उठे। उम्मीद है आप लोगों को ये पैराग्राफ आता ही होगा। इसमें जो तीन प्रश्न आप लोगों से पूछे गए हैं, तो पहला है गद्यांश का जो संदर्भ होता है, पाठ्य का नाम और पाठ्य जो रचनाकार है वो आप लोगों को पता होना चाहिए। रेखांकित अंशों की व्याख्या इसमें शुरुआत में ही दे दी गई है, वही आप लोगों को करनी है। पहाड़ों को किस प्रकार के जीवंत बनाया गया है ये आप लोगों को इसी पैराग्राफ में ही उत्तर मिलना है, तो अच्छे से देख लीजिए। अगला जो प्रश्न संख्या चार है, निम्नलिखित पद्यांशों में से किसी की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए तथा काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर गद्यांश नहीं पद्यांश है, ध्यान रखिए गद्यांश आप लोग ऊपर देख चुके हो। ये पद्यांश आप लोगों को छह अंक दिला देगा, ध्यान से सुनिएगा। निर्भय स्वागत करो मृत्यु का, मृत्यु एक है विश्राम स्थल, जीव जहां से फिर चलता है धारण कर नवजीवन मंडल। मृत्यु एक सरता है जिसमें श्रम से कतर कातर जीव नहाकर फिर नूतन धारण करता है काया रूपी वस्त्र बहाकर। अगर आपको ये पद्यांश आता है, इसी का आप लोगों को व्याख्या करनी है, नहीं आता तो एक ऑप्शनल में दिया गया है तो इसको भी देख लेते हैं, बहुत ही अच्छा है। सुनि सुंदर बैन सुधारस साने सयानी है जानकी जानी भली, तिरछे करी नयन दे सैन तिन्हें समझाई कछु मुस्काई चली। तुलसी तेही अवसर सो है सवय अवलोकित लोचन लाहु अली, अनुराग तड़ाग में भानु उदय विकसी मनोमंजुल कज कंज कली। उम्मीद है ये वाला जो गद्यांश सॉरी पद्यांश है ये आप लोग जरूर पढ़ के जाएं, मोस्ट इंपॉर्टेंट पद्यांश दिया गया है और बोर्ड ने स्वयं अपनी वेबसाइट पे अपलोड किया गया है, तो यह पूरा ही पूरा प्रश्न पत्र महत्वपूर्ण है, इसको जरूर अटेंड करें। अगला है प्रश्न संख्या पाँच का का, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी किसी एक रचना का उल्लेख कीजिए। स्टूडेंट कहीं पर ध्यान दीजिएगा, आप लोग अपने विद्यालय में, ठीक है, सही बात है, अगर आपके स्कूल के जो अध्यापक होते हैं वो आप लोगों को जीवनी कराते हैं, काफ़ी बड़ी हो जाती है, रचनाएँ बहुत सारी रचनाएँ लिखवा देते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा उनका जो उद्देश्य है वो रचना ज़्यादा लिखवाने का उद्देश्य सिर्फ ये होता है कि अन्य रचनाएँ से जो संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं उसका उत्तर आप लोग अच्छे से कर सकें। लेकिन यहाँ पर जितना पूछा गया उतना ही आप लोगों को अपने उत्तर पुस्तिकाओं में लिखना होता है। किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी किसी एक रचना का, सिर्फ एक रचना का ही उल्लेख कीजिए, अन्यथा और किसी अन्य रचनाओं का उल्लेख बिल्कुल मत कीजिए। सिर्फ एक रचना पूछी गई, महत्वपूर्ण रचना जो भी उनकी हो सिर्फ वही लिख देनी होती है। बहुत अत्यधिक शब्दों का इस्तेमाल बिल्कुल मत कीजिए, महत्वपूर्ण शब्दों से ही इनका जीवन परिचय देते हुए आप लोगों को जीवनी खत्म करनी है। तो तीन कौन कौन से हैं देख लेते हैं, किसी एक का ही करना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, भगवत शरण उपाध्याय है और तीसरे जयशंकर प्रसाद हैं। तो आप लोगों को मैंने पहले ही बता दिया था कि आप शुरुआत के तीन जरूर याद करके जाएं। जयशंकर प्रसाद जरूर याद करें, रामचंद्र शुक्ल जरूर याद कर लें। इसी क्रम में आप लोगों को मैंने कुछ और भी बताया था जीवनियाँ, उनको ही जीवन परिचय याद करके जाएं, महत्वपूर्ण है, जरूर याद करें। अगला है, निम्नलिखित कवियों में से किसी एक का कवि परिचय आप लोग को जरूर याद करके जाएं। किसी और ध्यान रखिएगा, यहाँ पर भी एक ही रचना के बारे में पूछा गया है तो सिर्फ एक रचना के बारे में ही लिखिए। तीन रचनाकार मैथिली शरण गुप्त हैं, महादेवी वर्मा है, सूरदास हैं। तो आप लोग बिल्कुल इसी क्रम से जैसे मैंने बताया है, सूरदास, तुलसीदास, महादेवी वर्मा, तीनों को ही अच्छे से पढ़ के जाएं। उम्मीद है आप लोगों को बोर्ड में अच्छे अंक प्राप्त हो सकते हैं। अगला प्रश्न संख्या छः, तो यहाँ पर एक ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद करना है, मतलब संस्कृत का ही यहाँ पर एक गद्यांश पूछा गया, उसी का हिंदी अनुवाद आप लोगों को करना होता है। तो मानव जीवनस्य संस्करणम संस्कृति अस्माकं पूर्वजा मानव जीवन संस्कर्तु महांतम प्रयत्नम अकुर्वन्। ते अस्माकं जीवनस्य संस्करणाय यान आचारान विचारान च आदर्शयन् तत्सर्वम अस्माकं संस्कृति। तो ये गद्यांश है, अगर इसका हिंदी अनुवाद अगर आपको आता है, उस संदर्भ से व्याख्या करनी होती है, हिंदी अनुवाद करना होता है। अगर गद्यांश नहीं आता तो आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए, पद्यांश दिया गया है उसको आप लोग कर सकते हैं। मानम हित्वा प्रियो भवति क्रोधम हित्वा न शोचति, ये कामन हित्वा अर्थवान भवति लोभम हित्वा सुखी भवेत। तो यह पद्यांश जो नीचे दिया गया श्लोक के माध्यम से आप लोगों को यहाँ पर भी बिल्कुल वही चीज़ आप लोग करनी जो ऊपर आप लोगों से पूछे गए थे, ससंदर्भ सहित व्याख्या करनी, हिंदी अनुवाद करना है। अगला प्रश्न संख्या सात का जो का है, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। और इस प्रश्न पत्र में जो श्लोक आया मैं बता देता हूँ, मानम हित्वा प्रियो भवति क्रोधम हित्वा न शोचति। अगर आप लोगों ने ये पढ़ा है तो बिल्कुल मत लिखिए ये, क्योंकि ये प्रश्न पत्र में आ चुका है। दूसरा कोई अन्य श्लोक अगर आपने अपनी उत्तर पुस्तक, अपनी पाठ्य पुस्तक से पढ़ा है, जैसे मैं बता देता हूँ कुछ श्लोक आप लोगों को याद होगा। पहला जैसे आप लोगों ने पहले चैप्टर में मणम मंगलम यत्र विभूति शिव भूषण कोपिन यत्र कौशम शाकाशी किन्मिति ये पढ़ा होगा। दूसरे चैप्टर में भी आप लोगों ने कई अन्य चैप्टरों में भी पढ़ा होगा, जैसे बंधनम मरणम वा विजय वा पराजय उभय सम वीर वीर भाव ही वीरता, ये पढ़ा होगा। अगर ये भी नहीं याद है तो आप लोगों ने तीसरा पढ़ा होगा, आपद दूरगामी च साक्षरो न च पंडिता, ये पढ़ा होगा। अगर ये भी याद नहीं है तो आप लोगों ने और पढ़ा होगा, जैसे सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाव भवेत्, ये पढ़ा होगा। अगर ये भी नहीं पढ़ा तो उत्तरम यत्र समुद्रस्य हिमद्रस्य ये भी पढ़ा अगर नहीं है तो और अन्य श्लोक भी आपके पाठ्य पुस्तक में शामिल है, उसमें से आप लोग जरूर पढ़ें। उम्मीद है आप लोग को श्लोक जरूर याद करके जाओगे। दो अंक निर्धारित हैं इसके।
उसके बाद प्रश्न संख्या सात का जो खा है उसमें प्रश्न के उत्तर लिखने होते हैं संस्कृत के, तो क्या है आइए देख लेते हैं। पहला जो प्रश्न है, पिता अकस्मात उच्चतर अस्ति, तो ये पहला प्रश्न है। दूसरा है गृह सतह मित्रम किम अस्ति, तीसरा है लोभेन किम वर्धते और चौथा दुर्मुखा का आसीत। और अंतिम जो प्रश्न संस्कृत का आप लोगों से पूछा जा रहा है, ग्रामीणान का उपहासत किस पर हंसा था, ये इस तरह के क्वेश्चन ही आप लोगों से बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीटेड है। उम्मीद है आप लोग जरूर जो वीडियो अपलोड किए मैंने प्रीवियसली हिंदी के लगभग कुछ वीडियोस अपलोड हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उसको आप लोग जरूर देख लें। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या आठ का जो का खा गा है, बहुत ही ईजी है। करुण अथवा रस हास्य रस में स्थायी भाव और परिभाषा बताइए आप लोग सिर्फ। तो यहाँ उदाहरण नहीं लिखा तो परेशान बिल्कुल मत होइए, कभी-कभी उदाहरण नहीं पूछा जाता है, आप लोग स्थायी भाव के संबंध ही प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। तो फिलहाल परिभाषा के साथ उदाहरण अवश्य पढ़कर जाए। तो करुण अथवा हास्य रस का स्थायी भाव और परिभाषा बतानी है आप लोगों को। स्थायी भाव तो आप लोग परिभाषा में ही लिख लोगे। दो अंक निर्धारित है तो कोशिश कीजिए उदाहरण अपने मन से लिख दीजिए, वैसे पूछा तो बिल्कुल नहीं गया है, लेकिन यहाँ पर अगर नहीं पूछा गया तो बोर्ड में कई बार पूछा भी गया है। दूसरा देख लेते हैं आठवें के खा, उपमा तथा रूपक अलंकार की परिभाषा देते हुए उदाहरण भी बताना है, तब दो अंक निर्धारित हैं इसके। सोरठा और रोला छंद की परिभाषा देते हुए उदाहरण बताना है आप लोगों को, दो अंक इसके हैं। अगला प्रश्न संख्या नौ का का देख लेते हैं। उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाना है, मतलब यहाँ पर कुल मिला के छह दिए हैं, तीन आपको लोगों को अनिवार्य रूप से करने हैं और उन तीन के दो दो आप लोग, सॉरी उन तीन के एक एक शब्द बनाने हैं, वो भी सही। ध्यान रखिए कई स्टूडेंट शब्द अपने मन से बना देते हैं, सार्थक शब्दों को जोड़ के ही बनाना है, ध्यान रखिएगा। पहला है सु, दूसरा प्र, तीसरा प्रति, चौथा उप, उसके बाद निर है और अभी है। तो कई शब्द बन सकते हैं, आप लोगों ने तैयारी की है। यूट्यूब के चैनल, मेरे जो चैनल है Ubians Classes के चैनल में जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें हिंदी क्लास टेंथ हिंदी दिया है, उसमें कुछ वीडियोस हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, प्रैक्टिस वाली वीडियोस भी अपने अपलोड कर रखी हैं, उसको भी आप लोग देख सकते हैं। अगला जो नौका खा है उसमें आप लोगों को दो प्रत्यय के प्रयोग से एक एक शब्द बनाने, मतलब दो ही करने हैं, सिर्फ चार दिए हैं, दो करने हैं, ना है, पन है, एक है, ई है, इन चारों प्रत्यय का यूज करते हुए आप लोगों को एक एक शब्द बनाने हैं, मतलब चार में कोई दो ही करने हैं और एक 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 शब्द बनाने हैं। अगला देख लेते हैं गा, निम्नलिखित में से किन्हीं दो का समास विग्रह करना है और आपके कोर्स में सिर्फ दो ही बचे हैं, एक द्वंद्व समास रह गया और एक द्विगु समास रह गया। द्वंद्व समास का मतलब लाघव चिन्ह, माफ कीजिएगा, योजक चिन्ह के साथ अगर प्रयुक्त किया गया तो वहां पर द्वंद्व समास आता है, और संख्यावाचक अगर शब्द है तो आप वहां पर द्विगु समास कर सकते हैं, ये आप लोगों ने पढ़ा रखा होगा। उम्मीद है यहाँ पर वन प्लस वन मैं बता दूं, कई स्टूडेंट यहाँ पर गलती क्या करते हैं, बेसिक गलती कर देते हैं। यहाँ पर आप लोगों से बोर्ड ने पूछा है समास विग्रह के साथ समास का नाम बताएं, तो विग्रह करना भूल जाते हैं कई स्टूडेंट, तो विग्रह जरूर करें। कॉलम बना लें एक विग्रह समास विग्रह का कॉलम और साथ में समास का नाम वाला कॉलम बना के उत्तर दें।
तो सिर्फ़ दो का करना है, पहला राधा कृष्ण है, राधा और कृष्ण, ये आप लोग समझ गए होंगे, द्वंद्व समास है। सप्तधान्य, सप्त शुरुआत में ही सात दे दिया गया है, चौराहा चार राहों का समूह दे दिया गया है, उत्थान पतन दे दिया गया है, उम्मीद है आप लोगों को चारों में से दो तो अच्छे से आते होंगे। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित किन्हीं दो शब्दों के तत्सम रूप लिखने हैं। तत्सम लिखने मतलब तत्समान, संस्कृत के समान जो शब्द होते हैं वो तत्सम कहलाते हैं। घर हो गया, मानुष हो गया, गाँव हो गया, चाँद हो गया, चारों में से कोई दो ही आप लोगों को करने हैं। और करना क्या है, दो शब्दों के तत्सम रूप लिखने हैं सिर्फ़ सिर्फ़ तत्सम बता देना और आगे कुछ करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, दो ही के बताने हैं। अंगा देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। किन्हीं दो के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिएगा, एक लिख के बिल्कुल मत आइएगा और मन से बिल्कुल मत बनाइए, कई स्टूडेंट अपने मन से बना देते हैं और गलत हो जाता है। पहला ईश्वर है, दूसरा कमल है, तीसरा फूल है और आखिरी जंगल है। तो जंगल के लिए आप लोगों ने अरण्य कांड पढ़ा रखा होगा रामचरितमानस में, तो अरण्य मतलब जंगल होता है। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या दस का का निम्नलिखित शब्दों में से किन्हीं दो का संधि विच्छेद कीजिए और संधि का नाम ज़रूर लिखिए। देखिए संधि विच्छेद अगर आप लोगों ने कर लिया तो एक अंक मिल गया और संधि का नाम लिख दिया तो आप लोगों को एक अंक मिल जाएगा। तो प्रत्युत्तरम है, स्वागतम है, इत्यादि है, लाकृति है। तो आप लोगों के कोर्स में फिर से मैं कहूँगा कुछ संधियाँ हटी हैं तो ज़रूर जानें, जानकारी ज़रूर प्राप्त करें। फिलहाल तो एक ज़रूर पढ़ के जाएं। तो ग्यारह अलावा जिसमें प्रयोग होते हैं यह संधि आपके कोर्स में है। आगे देखते हैं निम्नलिखित शब्दों की चतुर्थी विभक्ति एक वचन की, सॉरी माफ कीजिएगा, चतुर्थी विभक्ति द्विवचन का रूप लिखना है आप लोगों को। आ, पहला है मधु अथवा नदी में से किन्हीं दोनों में से किन्हीं एक ही पर आप लोगों को चतुर्थी विभक्ति द्विवचन लिखना है आप लोगों को, और दूसरे में भी एक ही करना है। फल तत्वा मति में चतुर्थी विभक्ति द्विवचन ही लिखने हैं।
The Bluetooth device is ready to pair.
तो सिर्फ यहाँ पर जो पूछा जाए बस वही आप लोग उत्तर में लिखें, अन्य अपने अपने जो है उत्तर मत लिखें, सिर्फ चतुर्थी विभक्ति और द्विवचन बताना है। अगला है निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक का धातु लकार, पुरुष तथा वचन का उल्लेख करना है। तो क्या क्या बताना है मैं फिर बता देता हूँ। धातु बताना है, किस धातु का प्रयोग किया गया है, लकार बताना है, किस लकार का है, पुरुष बताना है और वचन का उल्लेख करना है। तो यहाँ पर तीन है, तीन में से किसी एक ही का करना है। आहसम तो आप लोग समझ गए होंगे, सॉरी माफ कीजिएगा, आ आ लगा हुआ है, इसका मतलब ये भूतकाल है। पठावा, पठंती पठता पठंती पठसी पठता पठा पठाम पठावा पठामा, तो पठावा समझ में आ गया होगा आप लोगों को, वर्तमान काल में ही है। हशिष्यतः तो ये भविष्य काल है क्योंकि षटकोण वाला शाह प्रयुक्त किया गया है। तो ये जरूर पढ़ के जाए, तीनों में से किसी एक का ही करना है आप लोगों को। आ, क्या क्या बताना, धातु बताना, लकार बताना, पुरुष बताना और वचन बताना, आधे आधे अंक सबके निर्धारित हैं। तो अच्छे से करिएगा, बहुत ही ईजीएस्ट वे में पूछा जाता है हिंदी का पेपर आप लोगों से। घा देख लेते हैं निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को संस्कृत में अनुवाद करना आप लोगों को। पहला है प्रयाग गंगा तट के तट पर स्थित है, तुम दोनों क्या करते हो? विद्या विनय से बढ़ती है, गंगा भारत की पवित्र नदी है, हमें माता पिता की सेवा करनी चाहिए। ये पाँच दिए गए इन्हीं पाँचों में से आप लोगों को इन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करना है। संस्कृत में आप लोगों को बना देना, दो वाक्य करने हैं। अगला प्रश्न जो ग्यारहवां है उसको देख लेते हैं। निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है आप लोगों को। तो छह अंक इसके दिए गए हैं। स्वास्थ्य और शिक्षा है, पर्यावरण प्रदूषण है, वन महोत्सव है, साहित्य और समाज है। तो शुरुआत के दो तो महत्वपूर्ण है, या आप लोग जरूर कंठस्थ करके जाएँ, अच्छे से समझ के जाएँ और ध्यान रखिएगा जो निबंध में आप लोगों को हेडिंग्स बताई गई थी, जो निबंध की जो प्रस्तावित आप लोगों ने हेडिंग्स याद की थी वो जरूर लिख के आए। उपसंहार लिखना बिल्कुल मत भूलें, अंतिम में उपसंहार लिखना आवश्यक है। उसके बाद अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर आप लोगों को देना है। किसी एक का उत्तर ही देना है, ध्यान रखिएगा दोनों करना बिल्कुल नहीं है, किसी एक का उत्तर ही देना है। तो अगर आप लोग जो है मुक्तिदूत खंडकाव्य के आधार पर याद किए हो तो आप लोग गांधी जी के चारित्रिक विशेषताएं लिखिए। अगर नहीं आता तो दूसरा प्रश्न आप लोग लिख सकते हैं, मुक्तिदूत के चतुर्थ सर्ग का कथानक अपने शब्दों में लिखिए। अगर आपके क्षेत्र में ज्योति जवाहर खंडकाव्य है तो उसके आधार पर जवाहरलाल नेहरू का चारित्रिक विशेषताएं आप लोगों को बतानी है। और अगर ये नहीं आता तो दूसरा प्रश्न आप लोग कर सकते हैं, ज्योति जवाहर खंडकाव्य का कथासार संक्षेप में लिखें। अगर आपका क्षेत्र अलग है, अगर पूजा आपके क्षेत्र के अंतर्गत खंडकाव्य आती है तो पूर्वाभास सर्ग की कथा वस्तु संक्षेप में लिखना है, या फिर आप लोग अगर पूजा खंडकाव्य के आधार पर उसके नायक का चरित्र चित्रण कर सकते हो। मेवाड़ मुकुट अगर आपके क्षेत्र में है तो खंड काव्य के आधार पर दौलत का चरित्र चित्रण कीजिए और मेवाड़ मुकुट खंड काव्य के आधार पर उससे छठे सर्ग का कथानक संक्षेप में लिखिए। ठीक है, दोनों में से कोई एक करना है। और अगर आप लखनऊ के निवासी हैं या फिर अन्य इसी के आसपास क्षेत्र हैं जहाँ लगे हुए, तो आप लोग जय सुभाष खंड काव्य के आधार पर उसके नायक का चित्रांकन कर सकते हो। अगर ये नहीं आते आप लोग जय सुभाष खंड काव्य के आधार पर प्रथम सर्ग का कथानक संक्षेप में लिख सकते हो। ठीक है, मातृभूमि के लिए खंड काव्य के प्रथम सर्ग का कथानक अपने शब्दों में लिख सकते हो, या फिर मातृभूमि के लिए खंड काव्य की कौन सी घटना आपको सर्वाधिक प्रभावित करती है संक्षेप में बता सकते हो। उसके बाद छा में है कर्ण खंड काव्य अगर आपके क्षेत्र से संबंधित है तो द्यूत सभा में द्रौपदी सर्ग का सारांश संक्षेप में लिख सकते हो, या फिर श्री कृष्ण का चरित्र चित्रण कर सकते हैं आप लोग। जा में कर्मवीर भरत खंड काव्य के आदर्श आदर्श वर्ण सर्ग का कथानक संक्षेप में लिखिए। अगर नहीं आता है तो आप लोग कर्मवीर भरत खंड काव्य के आधार पर राम का चित्रांकन कर सकते हो। अंतिम तुमुल खंड काव्य के राम मिलाप और सौमित्र का उपचार सर्ग की कथा अपने शब्दों में लिख सकते हो, या फिर तुमुल खंड काव्य के आधार पर मेघनाथ का चरित्र चित्रण कर सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल मत भूलें।